गुड मॉर्णिंग एस्टुडेंट्स आज हम आप लोगों को संस्कृत में मात्रा ज्यान के बारे में बताने जा रही हूं यह त्रितिय पाठा है त्रितिय यानि तीसरा पार्ट त्रितिय का मतलब क्या होता है तीसरा पार्ट तीसरा लेशन तो यह इसमें क्या है मात्रा का संस्कृत में पढ़ना है तो यह क्या है स्वर यह आपके सारे कि क्या है स्वर और आ से लेकर अह तक और यह क्या है मात्रा यह क्या है सब्द यह क्या है चित्र बतलब चित्र भी दिया हुआ है क्योंकि सब्द जो लिखा हुआ है तो सब्द का कौन सा सब्द हुआ तो वह चि डंडा की तरह लिखते हैं आखी मात्रा, तो आखी मात्रा से सब्द क्या बना है आमरमम, क्या बना है आमरमम, ये क्या है आम, ये चित्र है आम का, आम का चित्र है इसलिए ये क्या है आमरमम, ये है आखी मात्रा, ये है आ, ये क्या है छोटी, तो छोटी की मात्रा तो आप ल चित्र बंदर है तो बंदर को संस्कृत में क्या कहेंगे कपी और यह क्या है छोटी की मात्रा फिर यह क्या है बड़ी की मात्रा इस तरह से लिखते हैं और यह क्या है यह चित्र क्या है दीप का दीप को संस्कृत में कहते हैं दीप क्या कहते हैं दीप तो यह हो गया दीप य है चोटाउ की मात्रा और इसको संस्कृत में कहते है और संस्कृत से बना है शुका शुका यानि तोता तोता को हम क्या कहते हैं यह चित्र क्या होता है शुका इसमें क्या लगा हुआ है छोटाओ की मात्रा है शुका लिखेंगे हम कैसे छोटाओ की मात्रा के सहारे तो यह चोटाओ की मात्रा है फिर यहां पर क्या है यह बराओ की मात्रा तो बर से मायूरह लिखेंगे मायूर की मात्रा कि बेर तो इस्तards में संस्क्रिट ने संस्क्रित स्ट। डिच डिच। ‎ uh की मात्र लगा हुआ है V को अ की मात्र तो क्या हो क्या हो क्या बिक्ष यहां पर क्या है फिर? ए तो ए की मात्रा इस तरह से लिखते हैं यहां पे चित्र आप देख रहे हैं क्या है चित्र गाय का तो गाय का चित्र जो है तो गाय को संस्क्रित में क्या कहेंगे धेनू क्या कहेंगे धेनू तो ए की मात्रा किस पे लगा हुआ है धो पर धो में ए की मात्रा नौ में छोटा वो तो यहाँ पे लिखा हुआ है, देख रहे हैं, double line डालेंगे उपर में तो हो जाएगा आई की मात्रा, ये चित्र देख रहे हैं, ये क्या चिछ का चित्र है, पहार का, क्या चिछ का है, पहार का, पहार को संस्कृत में क्या कहेंगे, सेलम, क्या कहेंगे, शेलम, पहार को स शेलम, यह पहार का संस्कृत सब सेलम, फिर हो है ओकी मात्रा, तो ओकी मात्रा किस तरह से लिखा है, आप देख रहे हैं, आप लोगों के पास बुक होगा ही, नहीं तो इस वीडियो में देखिएगा, इस चित्र क्या चीज का है, कबुतर का, इसको हम हिंदी में कबुतर बोल है, आव की मात्रा, आव की मात्रा है, तो ओकी मात्रा कैसे लिखा हो, देख रहे हैं, फिर यहां पर यह क्या है, दवा, यह दवा सब रखा हुआ है, तो दवा को हम क्या कहेंगे, संस्कृत में औस्धी, क्या कहेंगे, औस्धी, तो अव, अश्र, अध्व में, छोटी की मा जान तो यह क्यों फिर यहां पर क्या है अंक की मात्रा यह आप देख रहा है इसको हम हिंदी लिखेंगे हंस कैसे लिखेंगे हंसह रशा अंस्वार की मात्रा अश्वापर बिसर की मात्रा तो हमसाँ यह क्या है से यह schizophrenia higher नार। यह क्या है baix कि माख् suffima taraf जो सब्सक्राइब कि यह अक्यों को सब्सक्राइब का नम स्कार को हम क्या करेंगे संस्कृत में नमः न अमोमे अ की मात्रा तो यह क्या हो गया नमः समझ गया है तो यह आप लोग को इस तरह से मात्रा का मात्रा के बारे में बता रहे हूं आप लोग ध्यान से देख लिए अमोमे हलन आधार मोमे आधार रो अमोमे पूरा यह इधर हलन्त है यह आ मो मे अधार रो रिप की मात्रा परहाए हुए है उसमें बता रहे हैं और इसमें हलंत लगा हुए है तो यह क्या होगे आमरमम कौप में छोटी की मात्रा पी बिसर की मात्रा जो यहां पर अह की मात्रा है अह की मात्रा जो है वो सारे में लगा हुआ है लाश्ट में देख र यह आप लोग यह चैप्टर समझ गया यह चैप्टर आपका त्रितिये पाठा समाप्त हो गया यही आप लोगों को इसमें त्रितिये पाठ में आप लोगों को मात्रा पढ़ना था मात्रा से बने सब्द लिखना था तो ये आपका ये पार्ट समाप्त हो गया आप लोग इसको कॉपी में सुन्दर सुन्दर राइटिंग में लिखेंगे देख रहा हैं ये आ की मात्रा ये छोटी की बड़ी की छोटाओं की बराओं की आ की मात्रा, छोटी की मात्रा, बरी की मात्रा, छोटाओ की मात्रा, बराओ की मात्रा, ए की मात्रा, आ की मात्रा, ये री की मात्रा, और ए की मात्रा, आ की मात्रा, ओ की मात्रा, अ की मात्रा, अ की मात्रा, अ की मात्रा, अ की मात्रा, ये सारे मात्रा है, मात्रा से ये बने सब् इसको आप लोग ध्यान से देखिए चित्र माने की जड़ुत। पहले लिख़ेगा, फिर मात्रा और सुर्ड से आप सारे कोपी में करें, इसको लर्ण करेंगे। यह सारे सब्द को लर्ण करेंगे थेंक यू